दोस्तो, प्लसपंड के यूट्यूब के वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तो, मैं इलेट्रोनिक्स के लिए टो चैनल पर वीडियो बनाता है। साती साथ अभी मैंने इलेट्रिकल्स और आटोमेशन पर भी वीडियो बनाना चालू किया है। ताकि आप लोगों को एक बहुत ही बैतरिंग जानकरी मिल सके पूरे इस फिल्ड के बारे में तो चलिए आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है PLC अगर यानि के इंडिश्टिल आटोमेशन के लिए अगर आप कुछ कोर्से करना चाते हैं तो PLC जो है सबसे बेस्ट रहता है PLC के जरी हम लोग आटोमेशन करते हैं इंडिश्टिज के अंदर और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला जो टॉपिक रहता है वो सोर्स और सिंग टाइप कनेक्शन कैसे होता है PLC के अंदर उसको डीटेल में जाने की कोशिश करते हैं यात रखेगा वीडियो अगर पसंद आएगा ना तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए तो चले वीडियो की शुरुआत कर लेता है सबसे बलने तो PLC है क्या? वहां से हम लोग शुरुआत करते हैं ठीक है? PLC जो रहता है उसको बोलता है Programmable Logic Control एक रहता है एक RLC RLC जो PLC के पहले आपको सीखना बढ़ता है उसके बाद मैं PLC है RLC मनें Relay Logic Control Relay के जरीए हम लोग कुछ Automation Circuit बनाते हैं इंडर्स्टी के लिए उसको RLC बोला जाता है वही चीज़को अगर मैं Programming के उपर basis पे कर दो यानि कि सब कुछ Automatik होना चाहिए कम चीज़ों में जादा सदा काम होना चाहिए तो उसको बोलते है Programmable Logic Control ठीक है तो बेसिकली इसका एक Computer का यूज करके पूरे इंडर्स्टी को एक Automatik कर देना है या कुछ चीज़े जैसे कि मुझे Production Line पूरा Automatik कर देना है Starting Salary पर मन 50-60,000 पर मिल जाती है तो इतना Career Opportunity है PLC के अंदर चले आगे बढ़ते है हमारे Main Topic के उपर लेकिन सबसे पहले तो मैं बता दू Programming Logic Control तो आप बोलेगे सर कौन सा Programming हम लोग यूज करें बरवर याहां से आपको Confusion पैदा होता है तो सबसे बहले वो Confusion को Clear कर दे PLC जो Programming है वो आम तोर पर जो हम लोग यूज करते है वो Ladder Logic रहता है ये इंडिया में जादा दा Ladder Logic ही यूज होता है इसके अलवा SFC यूज होता है यने के Sequential Function Chart जनरली यूज वगरे में आपको FSC यूज किया जाता है फिर कुछ-कुछ जगे पे Function Block Diagrams का यूज कियाता है फिर Europe वगरे में जाएगा तो Structural Tracks PLC Programming यूज होता है या Instruction Listing यूज होता है इसके अलवा कुछ-कुछ जगे पे C Programming का भी प्रयोग होता है अगर अपने RDNO वगरे सीखा है तो उसमें C Programming आता है न तो ये यूज करके भी PLC में Programming किया जाता है लेकिन ज्यादा तर केसे इसमें इंडिया में जो चलता है वो Letter Logic ही चलता है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं इतना समन में आगे अगर PLC की बात करी रहा हूँ तो थोड़ा सा उसको और डीटेल दे दू कि PLC को थीन हिस्सों में बाटा गिया है एक उसका Control Unit रहता है जहां से हम लोग उसको Programming कर सकते या Control कर सकते एक रहता उसको Inputs Section जहां पर हम लोग कुछ Input उसको Signal दे सकते जैसे कि SENSORS के जरिए या समझो Thermal के जरिए या समझो Buttons के जरिए कुछ में Logic Input दूगा उसका Output जो रहेगा वो Output Model के जरिए Assign होगा महला मोटर चालू हो जाएगा या Alarm चालू हो जाएगा So and so कुछ भी चीज जो हम लोग चालू करवा सकते है Input signal के जरिए तो इससे तीन हिस्सों में उसको बाटा जाता है तो इसका एक कुल मिला के जो portion है वो ऐसा है कि एक जो हमारा main portion रहता है जिसमें CPU लगावा रहता है उसकी खुद की memory रहता है programming रहता है data रहता है जो कि हम लोग को एक computer के जरिए program करना पड़ता है जो चालू कर सकते है या बंद कर सकते है यह पूरा रहता है PLC और अफकोस power supply को तीनों को अलग से देना पड़ता है इतना clear है चले ठीक है अभी हमारे main जो टॉपिक है connections उस पे आ जाते है connections में अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो इसके उपर काफी सारी चीजे लगी हुई है अगर आप ध्यान से देखोगे तो यह उसका पूरा logic है जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाए दे रहे है यह x0, x1, x2, x3, x4, x5 ऐसा कुछ लिखा हुआ है यह पूरी input side बोली जाती है और y जो लिखा वो output side मानी जाती है और जो connection दे आ जाता है वो SS जो लिखावा ना यहाँ पर ही यहाँ पर जो हम लोग उसको supply देता है इतना clear है? ठीक है अभी अपना जो main topic है source या sync वो कौन सा है तो उसको समझने से बले जानकरे के लिए बता दू हम लोग ने online में बहुत सारे courses चालू कर दिये RLC का तो चालू करी दिया है PLC वगर दीवाली तक लाने वाल है इसके लवा electronics है, electrical है, computer hardware, laptop repairing, mobile repairing programming में भी भूँत सारे courses है Arduino है, robotics है even computer के basics course है networking के courses है, बहुत सारे 40 से जादा courses है यह सब courses करने के लिए केवल mobile में एक application download करना है, application का नाम है Plus Point Training, यह आपको Google Play Store पे मिल जाएगा, अधिक जानकरे के मेरा WhatsApp नमबर है, उस पे मुझे केवल Hi का message डाल दीजे, तो मैं सारी जानकरे आपको WhatsApp के माधियम से भिचवा दूगा तो अभी सबसे पहले जो मैं बता रहा था connections के बारे में, इसमें देखिए सबसे पहले यह SS का मतलब होता है source या sink, इतना clear इसके लिए वहाँ पे SS लिखा हुआ रहता है और उसके connection कैसे होता है, मैं अभी बता हुगा थोड़ी दिर में, यह जो X वाले जो terminals है, जितने भी X0 से लेकर X15 जो लिखा हुआ वो सब input terminals है input जो चीज़ है, यहाँ पे लगीगी यहाँ पे आप देख सकते हैं, programming का terminal आपको नजर आ रहा है, इसके लावा यहाँ पे C0 जिसकों लोग common terminal बोलते हैं और Y0, Y1, Y2 जो आपको दिख रहा है, यह सब हमारे output terminals रहता है, clear है, terminals clear है, अभी connections की बात करें तो समझो, यह मेरा PLC है अभी मैं input के उपर मालों के एक मैं बैटरी दे देता हूँ या कुछ भी logic दे देता हूँ तो बैटरी के उपर मैं समझो, 24V, 110V, 230V, यह डिपेंड करता है आपके PLC के और आपका PLC कितने voltage को support करता है वो इसाब से मैंने power supply लिए power supply का समझो, मैं positive pin या positive wire जो निकालता हूँ यह चाहे DC रहे या AC रहे DC रहेगा तो समझो, line का वायर निकाल ले line और neutral होता ना, तो line का वायर DC रहेगा, समझो, 24V DC का supply दिया है तो यहाँ पे मैंने positive wire निकाला है फिर यहाँ पे NO switch button लगा देता हूँ और इसका connection में X0 के साथ में कर देता हूँ कहाँ पे? Input Terminal में X0 पे ठीक है? और जो SS लिखा हो ना, source side उसको मैं directly neutral के साथ में joint कर देता हूँ तो इस type के connection को बोलते है source type connection, क्या बोलते है source type connection clear है source type connection और अभी हम लोग देखे कि sink type connection, sink type में कैसा रदा है जो हमारा PLC समझो, ऐसा है मैंने battery ले लिया है, battery समझो 20, 24V, 110V, 230V जहो भी रहेगा, line का wire है या positive DC का wire है या neutral wire है, सबसे बहुले neutral wire के साथ में, मैं समझो NO switch button join करके X0 के साथ में लगा देता हूँ ठीक है, यानके input terminal में लगा देता हूँ और SS का connection में positive के साथ में लगा देता हूँ सबच मेरे हैं, यह negative को यहाँ पे लगाया और यहाँ पे positive को लगाया जैसे कि यहाँ पे उल्टा, मतलब पहले कैसा था source में यहाँ पे positive था और SS में negative था और यहाँ पे क्या है, SS में positive है और यहाँ पे negative wire है तो इस connection हो बोलता है sink type connection इतना समझ मैं है, तो PLC के दो type के connections हो सकता है source side या sink type समझ मैं ही बात source type या sink type तो इन connections को बहुत ही important माना जाता है PLC के अंदर, याद रखेगा यह वीडियो बहुत ही important वीडियो है जो लोग PLC सीखना चाते हैं या आगे सीखना चाते हैं जिनका आगे automation में जाने का नजरिया है, industrial automation के लिए तो सबसे important topic माना जाता है I hope कि दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया रहेगा याद रखेगा वीडियो अगर पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ में शेर करना बिलकुल मत भुलिए और हमारे जो courses करने RLC, PLC वगर के बहुत सारे courses अगर आपको करने है, 40 से जादा courses है तो हमारा application है PLUSPOINT TRAINING नाम का यह application आपको Google Play Store पे मिल जाएगा iOS के लिए भी है, website भी है यहने के laptop या computer के जरीए भी कर सकते हो अधिक जानकरी के लिए मेरा WhatsApp नमबर है इसमें मुझे केवल हाई का message डाल दी जो तो मैं सारी जानकरी आपको WhatsApp के माध्यम से भीजा दोगा I hope कि दोस्तों इस वीडियो आपको पसंद आ रहेगा याद रखेगा पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ में share करना बिल्कुल नहीं बोले अगर आप नए है चैनल के उपर तो subscribe का बटन दबा के बैल का इकउन दबा दीजे ताकि मेरे जो भी नए वीडियो जाएका उसका नोटिवीशन आपको जल से जल मिल जाए चले इस वीडियो में इतना ही thanks for listening